Warm up matches का मकसद यही होता है कि आप के पास जो चीज़ें आपको कहीं ना कहीं पे इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत होती है वो वार्म अप में आप अप्लाई करें। इस मैच में देख लें तो हमने भी एक्सपेरिमेंटेशन की है इसमें और डिफरेंट चीज़ें की है, अप्लाई भी किए, अच्छी चीज़ें भी मिली है और क्या कहते हैं कुछ इम्प्रूवमेंट के लिए भी चीज़ें मिली है। पंद्रह प्लेयर खिलाने पड़ते हैं आपको, बेंच टेस्ट करना पड़ता है, आपको कुछ एक्सपेरिमेंट करने पड़ते हैं। तो ये अगर आप देख लें इस मैच में भी आप देख लें हमारे जैसे अगर ठीक है उन लोगों ने 346 चेस किया है, मगर आप मैं आपको डिफरेंट चीज़ बताऊं उसमें से शाहीन के 10 ओवर, हारिस रऊफ के 6 ओवर, इस तरह शादाब खान के 10 ओवर, इस तरह इफ्तिखार के ओवर, तो ये कुछ चेंज ही होता होगा। हमारे पास जिस तरह हमारा बेंच है अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह हसन की बॉलिंग, आप बैटिंग में बात कर रहे हैं तो बैटिंग में हम सब तीन चार जो प्लेयरों की अल्हम्दुलिल्लाह इनिंग्स लगी है, तो कुछ चीज़ें अच्छी भी मिली है, कुछ चीज़ें एक्सपेरिमेंट में भी आई है। हाँ, ये एक बात ज़रूर है कि कुछ जगह पे हमने इम्प्रूव भी करना है, वो जो फील्डिंग डिपार्टमेंट में है जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह क्या कहते हैं एक ज़माने से बहुत अच्छा करते आ रहे हैं, मगर मेरे ख्याल से स्टिल इसको हम इस तरह देख सकते हैं क्योंकि एक वार्म अप मैच था तो चीज़ें डिफरेंट थी, एक अपने अपने पोजीशन भी चेंज थे कि पॉइंट से मिड विकेट, मिड विकेट से डीप स्क्वायर लेग, तो ये हमारे जो एक, पिछले एक डेढ़ साल से एक चीज़ स्पेसिफिक बनी हुई थी कि शादाब पॉइंट में या कवर में रहेगा, तो अभी इस, इस मैच में थोड़े चेंजेस होती रही, जिसकी वजह से मेरे ख्याल से फील्डिंग से कॉस्ट भी हुआ मैच हमारा, मगर ये इंशाअल्लाह ने चाहा तो नेक्स्ट मैचेस में चेंज मिलेगा। आते वक्त भी डिफिकल्ट लगा था कि मतलब डिफरेंस लगा था कि India में क्या होना है और कैसे होना है, चीज़ें डिफरेंट होती है, मगर एक आइडिया था कि यार यहाँ पे अक्सर पिचेस ट्रू होती है बैटिंग के लिए, और मगर ये समटाइम हमें लगता अजीब है और आने में कुछ अच्छे चेंजेस होती है, तो जहन में सिर्फ यही रखा था कि यार कंडीशन को हमेशा हम रीड करने की कोशिश करते हैं, जैसे मैं, मैं और कप्तान जैसे हमेशा वहाँ पे पिच पे जाके सिचुएशन को रीड करते हैं, उस तरह खेलते हैं। हाँ, पिच थोड़ा सा बेहतर था और जहाँ तक मेरी इनिंग्स, इनिंग्स की बात है तो सौ आप कहीं पे भी करें, क्लब क्रिकेट में करें या डोमेस्टिक में करें, रीजन में करें, और ये तो ऊपर से पाकिस्तान के लिए, तो आपको खुशी मिलती है, सेटिस्फेक्शन होती है, आपको कॉन्फिडेंस आता है आगे के मैचेस के लिए। पाकिस्तान India के सॉइल पे पता नहीं कब खेलेगा या नहीं खेलेगा, तो कुछ चैलेंजिंग चीज़ें भी होती है क्योंकि World Cup है India में है और ऊपर से कुछ इश्यूज भी आए थे और डिफ़िकल्टीज भी आई थी, तो यहाँ पे आके खेलना और परफॉर्म करना और अपने मुल्क का नाम रोशन करना, अपने मुल्क के लिए खेलना, तो एक इमोशनली आपको कुछ चीज़ें आती है, मतलब अंदर से फीलिंग अजीब सी होती है। और अल्लाह से उम्मीद है इंशाअल्लाह कि अगर हम बहुत अच्छा रिजल्ट देंगे अपने पाकिस्तान को, जिस तरह हमारी पाकिस्तान की एक्सपेक्टेशन हमसे है, तो उसी तरह कोशिश करेंगे, अल्लाह से मांगते रहेंगे तो इंशाअल्लाह एक अजीब सी फ़िज़ा बनेगी हमारी Pakistan team की इंशाअल्लाह। Welcome जिस तरह India वालों ने की है, यहाँ पे हैदराबाद वालों ने की है, तो आ, आ, हमें देखिए पहले से ही India वालों की तरफ, जहाँ बाहर भी हमारे India की जो क्राउड पीपल्स लोग मिलते हैं तो बहुत प्यार से मिलते हैं, और ये प्यार सिर्फ India के अवाम में नहीं है, इस तरह हमारे पाकिस्तान वाले पीपल्स में जो अवाम उसकी में दिलों में मोहब्बत है, इनके दिलों में सेम मोहब्बत हमने देखी है। ऊपर के बातें अलग है, मगर अंदर जो अवाम की तरफ से मोहब्बत मिली, क्योंकि जैसे हम एयरपोर्ट पे आए, एयरपोर्ट से बाहर निकले और जिस तरह एक आवाज़ गूंजी है, तो यकीन करें कि हमें तो ऐसे लगा कि शायद हम World Cup जीत के कराची या लाहौर के एयरपोर्ट से निकलने वाले और सारे हमारे पाकिस्तानी अवाम आई हुई है और इस तरह उन्होंने इंजॉय किया। तो हम जैसे यहाँ पे वहाँ पे इंटर हुए, यकीन करें एक अजीब सी फ़िज़ा थी, क्योंकि मैंने प्लेयरों से भी बात की है तो सब ने कहा है कि यार कई कुछ बता रहे थे कि यार हमें गूज़ बम्प्स हो रहे थे हमारे, क्योंकि India में आके इस तरह लोगों ने इस्तकबाल किया है, तो हमेशा याद रहेगा। और इंशाअल्लाह उम्मीद है कि जब India वाले इंशाअल्लाह आएंगे तो हमारे पाकिस्तान में से ज़्यादा मोहब्बत देंगे इंशाअल्लाह।